हाय मेरा नाम आकाश है और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं गाइस देखो mobile repairing की, क्योंकि मैंने जो एक पोस्ट शेयर किया था तो बहुत सारे लोगों को ये जानने में बहुत इच्छा है कि किस तरीके से सेमेटिक जो है वो काम करता है। अभी भी बहुत सारे लोग को जो है वो सेमेटिकल इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं होती है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं ना सेमेटिक के ऊपर जो है वो सेक्शन को किस तरीके से रीड करना है, कैसे फॉलो अप करना होता है सेमेटिक के थ्रू फॉल्ट को, वो सारी इन्फॉर्मेशन। देखिए, अगर आप mobile repairing सीखना चाहते हैं, ठीक है, अगर आज आप सोच रहे हैं कि स्टार्ट करना है mobile repairing में करियर बनाना, तो आने वाला कल जो है ना गाइज़ वो सेमेटिक के बिहाफ से इम्पॉसिबल है। आज भी लगभग जो है वो सेमेटिक के बिहाफ पे ही रिपेयरिंग पॉसिबल है फ़ोन में, अदरवाइज़ जो है ना बहुत मुश्किल हो जाता है। और ऐसे में बोर्नियो जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो यहाँ पे जो है हम Borneo schematic hardware solution tool का यूज़ करने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे सेमेटिक, ठीक है, कि किस तरीके से फ़ोन में चार्जिंग सेक्शन काम करता है, वो सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो रैंडमली मैं कोई भी एक फ़ोन ले लेता हूँ, लेट सपोज़ कि I three और आई प्रो, ये जो है बहुत टेक्नो का मॉडल है, ठीक है, तो ये एक ले लेते हैं। वैसे एक एक करके हम दूसरे ब्रांड का भी देखेंगे। अगर रियल में आप सेमेटिक के बिहाफ पे फ़ोन को रिपेयरिंग करना सीख जाते हो तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि कितना आसान है फॉल्ट को फाइंड आउट करना, और वो सारे इन्फॉर्मेशन जो है ना आपको आसानी से मिल जाएगी। देखो यहाँ पे अभी सेमेटिक में पार्ट्स दिए हुए हैं, ठीक है, ये पीसीबी सब लिखा हुआ है ना, तो इनडायरेक्टली ये नीचे का सब बोर्ड का पीसीबी है, ये आपका सेमेटिक है जो है वो नीचे के बोर्ड का है, ठीक है। और ये लेआउट भी आप देख रहे हो ना, ये यहाँ पे लिखा हुआ, ये लेआउट भी जो है वो नीचे के बोर्ड का है। ये पीसीबी जो होगा वो मेरे हिसाब से वही लेआउट जो यहाँ पे है यही वाला पीसीबी होगा। ऐसे बहुत सारे कम ऑप्शंस होते हैं, लेकिन नॉर्मली सेमेटिक के बाद जो है ना फ़ोन को रिपेयर करना बहुत इजी हो जाता है, इसीलिए मैं जो है वो सेमेटिक की इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दूंगा पूरा डिटेल्स में, ठीक है, कि कैसे फॉल्ट को फाइंड आउट करते हैं। जैसे लेट सपोज़ कि अभी मेरे पास कोई फ़ोन आया जिसमें ये एक फ़ोन आया, समझो टेक्नो I three या टेक्नो I three pro, ये फ़ोन आया, ठीक है। अब इस फ़ोन में जो है ना वो चार्जिंग की प्रॉब्लम है, तो चार्जिंग की प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इसके भी यहाँ पे आप मार्केट के बहुत सारे फ़ोन को जो है वो समझ सकते हो, ठीक है। तो अभी हम एक काम करते हैं, इसका जो है ना ये देखो लेआउट है, तो लेआउट ऑलरेडी यहाँ पे पीसीबी ये नीचे का बोर्ड है, और मैंने आपको बोला था ना ये ये भी नीचे का है, ठीक है।
यहाँ पे जो है ये वाला, ये वही है, तो इसको बंद कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ना, पहले तो हमारा चार्जिंग पिन कहाँ लगा हुआ है वो देखना ज़रूरी है। तो इसमें लेआउट दिया हुआ है, इसलिए मैं एक काम करता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। अब ये हमारा चार्जिंग पिन का डिनोशन है, मतलब सेमेटिक के अंदर जो है ना जे से जो भी चीज़ें डिनोट की जाती है वो फ़ोन के अंदर जो है वो लगी होती है, ठीक है। इनडायरेक्टली बोर्ड पे अटैचमेंट होती है, तो उसे जैसे सिम ट्रे हो गया आपका, मेमोरी ट्रे हो गया, या फिर आपका फीमेल जैक हो गया, ये सारी चीज़ें जो होती है जो बोर्ड में अटैच होती है उसे जी से डिनोट किया जाता है, ठीक है। तो अब ये जो जे यहाँ पे आपका हमारा चार्जिंग पिन लगा हुआ है, ठीक है। तो अब ये क्या करेंगे हम, सब बोर्ड का ये पूरा आपका पीसीबी का वो है, ठीक है, पीसीबी और ये लेआउट ये दोनों भी एक ही है, तो इसको भी बंद कर देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो ज़्यादा, ठीक है। अब ये मैंने कॉपी किया तो यहाँ पे इसका सेमेटिक होगा, तो ये सेमेटिक जो है वो सब का है, देखो यहाँ पे लिखा है सेमेटिक सब। अब इसमें मैं वो पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा तो मेरे को ये बता दिया भाई कि यहाँ पे जो है वो चार्जिंग पिन लगा हुआ है। अब चार्जिंग पिन में उन्होंने ये जो साइड लेग होते हैं, जो सोल्ड होते हैं, उसे ग्राउंड के साथ डिनोट करते हैं, क्योंकि आप आपको नहीं पता होगा ये जैसे जो सैम जैसे ये जो चार्जिंग पिन हो, चार्जिंग पिन में देखिए बेसिकली कितना होता है, पाँच पॉइंट होते हैं। एक वी बस होता है जो कि फाइव वोल्ट जो कि चार्जर का आउटपुट होता है, उसके बाद डी पी माइनस, ठीक है, डाटा प्लस, आईडी और ग्राउंड, इतनी पिनें जो है वो बेसिकली काम करती हैं। अब ये लाइनों को फॉलो अप करना पड़ता है, हर एक लाइन का अपना एक मतलब होता है। जैसे यहाँ पे आप देखो आईडी में ना पहले कीपैड फ़ोन में एनसी पॉइंट दिए होते थे, नॉट कनेक्टेड होता था ये, लेकिन जब से ओटीजी का दौर आया, मतलब नॉर्मली जैसे थर्ड इक्विपमेंट होते हैं, जैसे कीपैड हो गया, माउस हो गया, ओटीजी हो गया, तो ये सब जो है उस हिसाब से इंटरनली जो है हार्डवेयर की डिज़ाइनिंग फ़ोन के अंदर होती है, जिसके थ्रू जो है ना ये काम करता है। तो आईडी के लिए जो है उन्होंने क्या किया है, एक थर यहाँ पे आप देखो एक रजिस्टर लगा हुआ है वन किलो ओम्स का, उसके बाद ये लाइन सीधा जो है वो सेक्शंस में जाती होगी, मेरे हिसाब से सीपीयू में जाएगी, ठीक है। अभी ये देख के बताना मुश्किल है कि वो लाइन कहाँ जाएगी, क्योंकि वैसे तो ये स्विच सीपीयू में ही इसका वर्क है, लेकिन कहीं और से फिर सीपीयू में ऐसा भी हो सकता है, बोर्ड में घुमाया जाता है। तो अब हम क्या करेंगे, वी चार्ज में, जैसे अगर मैंने किसी फ़ोन में चार्जिंग में अगर इसको कनेक्ट किया तो यहाँ पे we charge मतलब ये पॉइंट पे जो है ना हमारा पाँच वोल्ट आना चाहिए। अब ये सब बोर्ड में कहाँ पे आएगा, देखो सब बोर्ड में अगर मैं इस कंपोनेंट को फॉलो करूँ कि हाँ भाई मेरा ये कैपेसिटर नंबर है, इस कैपेसिटर के नंबर पे जो है वो वैल्यू जो है वो पाँच वोल्ट अगर आ रही है चार्जर का पत्ता निकालने के बाद, तो it mean कि हमारा प्रॉब्लम जो है वो नीचे नहीं है, क्योंकि सब बोर्ड हमारा ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये देखो ये कैपेसिटर है, उसके बाद ये इन करता होगा कहाँ पे, ये आपका जो है स्ट्रिप पे, मतलब जो इसके ऊपर स्ट्रिप लगती है, जैसे फीमेल स्ट्रिप, उस फीमेल स्ट्रिप पे ये अटैचमेंट होता है, ठीक है। देखो समझने की बात है गाइस, हो सकता है बहुत सारे लोग को ये सब चीज़ें पता हो, कोई नहीं, लेकिन अगर आप देखोगे तो अपनी नॉलेज को रिफ़्रेश कर जाओगे। यूट्यूब में जो है ऐसी वीडियोस बहुत कम है जिसमें मैंने ये सब चीज़ें बताई हैं, और अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग सीखना चाहते हो तो बेशक आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं पेस्ट करता हूँ तो मुझे वो फीमेल जैक मिल जाएगा। देखिए अब इसका साइड कॉर्नर जो है वो वी बस है और ये साइड कॉर्नर ग्राउंड होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है वो पाँच वोल्ट अगर बन रहा है इनडायरेक्टली, मतलब कहाँ पे ये जो सब बोर्ड का ये अटैचमेंट है यहाँ पे जब स्ट्रिप नहीं लगी हुई है और अगर पाँच वोल्ट बन रहा है तो it mean कि हमारा प्रॉब्लम जो है वो नीचे नहीं है, प्रॉब्लम जो है वो ऊपर हो सकती है। तो अब हमें ऊपर फॉलो अप करना पड़ेगा कि ऊपर कहाँ पे प्रॉब्लम। बाकी और क्या होता है यहाँ पे देखो, कैपेसिटर ये रजिस्टर सीरीज़ में लगा हुआ है, कैपेसिटर पैरेलल में लगा हुआ है, ये एंटीना टिप्स होता है नीचे सब बोर्ड में, ये स्विचिंग होती है ग्राउंड के साथ में, ठीक है, जो आपके बैक पैनल पे अटैचमेंट होती है। और ये सारी चीज़ें जो है फ़ोन के अंदर सब बोर्ड के अंदर आरएफ, स्पीकर, माइक, ये सब ट्रैक जो है वो दिया गया है। जैसे ये माइक्रो यूएसबी फाइव पिन, ठीक है, उसके बाद ये स्पीकर के टिप्स, ये माइक के लिए वहाँ पे क्या लगा हुआ है देखो, माइक में कॉइल लगी हुई है, डायोड लगा हुआ है, और उसके बाद कैपेसिटर और ये डिवाइडेंड कैपेसिटर्स जो है वो लगा होता है, ठीक है। तो इस तरीके से माइक का सेक्शंस इसके अंदर होता है। अभी देखो, अभी हम ऊपर जाएंगे तो मेन चीज़ का प्रॉब्लम कहाँ है गाइस, अगर चार्जिंग नहीं हो रही है तो ऊपर प्रॉब्लम हो सकती है। सब बोर्ड में आपने समझा कि किस तरीके से हमने ट्रेस किया। अब ये इनपुट होगा कहाँ पे, यहाँ पे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे हमारा जो है वो सब बोर्ड अटैच होगा, जो ये फीमेल जैक है मदरबोर्ड का, और उसके बाद जो है ना इस पे जो है वो जैक अटैचमेंट होता है, जो स्ट्रिप लगी होती है फ़ोन के अंदर। तो इसको अगर मैं यहाँ पे सर्च मारूँ तो मुझे पता चलेगा कि एग्जैक्टली मेरा पिन आउट कौन सा है जहाँ पे जो है आ, वो पाँच वोल्ट आएगा, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैंने इसे कॉपी कर लिया और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट करूँगा, ठीक है। नहीं हो रहा, कोई नहीं, यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल सी दबा के, और यहाँ पे कंट्रोल we करेंगे तो ऑटोमेटिक जो है वो पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखो आपका ये जो है ये यहाँ पे आपका पाँच वोल्ट आएगा, क्यों? क्योंकि वी बस का पॉइंट है यहाँ पे, और उसके बाद जो है यहाँ थर्टी वन और ये आपका जो है वो ग्राउंड है। तो ये जो यहाँ पे पाँच वोल्ट नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि ये फीमेल जैक है, इसके ऊपर स्ट्रिप अटैच होती है, ठीक है। अटैच होने के ऊपर वहाँ पे पाँच वोल्ट आना चाहिए। अगर उस स्ट्रिप के ऊपर दोनों कॉर्नर्स में लगाने पे प्रोब पाँच वोल्ट आ रहा है तो मतलब हमारी मिडल स्ट्रिप भी ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाद जब हम यहाँ पे इसको लगाएंगे वी बस को, तो वी बस यहाँ पे इंसर्ट करता है, ठीक है, ये वाले पॉइंट पे अटैच होगा, तो इसका एक टीपी पॉइंट होगा। अभी देखो टीपी पॉइंट दिखाते हैं कहाँ पे होगा। वी बस का टीपी पॉइंट होगा, पैट वी बस वन लिखा हुआ है वहाँ पे। तो यहाँ पे भी आप देखोगे ना तो वी बस लिखा होगा, देखो ये शायद होगा। तो ये वाले टीपी पे जो है ना आपका पाँच वोल्ट आना चाहिए। अब यहाँ पे अगर पाँच वोल्ट है तो ये पाँच वोल्ट और ये डी पी डी एम का डॉट्स है, ठीक है। तो डी पी डी एम के डॉट्स में क्या होता है, डी पी डी एम के डॉट्स पे आपका जो है वो डाटा ट्रांसफ़र में यूज़ होता है, और आईडी की भी लाइन होगी यहीं पे, क्योंकि आईडी भी था हमारा, ठीक है। तो आईडी की लाइन भी यहीं पे होगी। देखो ये स्पीकर का हो गया है, और उसके बाद जो है ना यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊँ तो आ, ये बैंड्स हैं सारे नेटवर्क के लिए, ठीक है। उसके बाद जो है ये डी पी डी एम हो गया और आपका I D G O T G, ठीक है, और ये लिखा है ना ओ टी जी डाइक। तो ये अब हमें क्या करना है, देखो इस लाइन को फॉलो करना है वी बस की लाइन, क्योंकि ये इनडायरेक्टली हमारी चार्जिंग की लाइन है। तो यहाँ पे अगर पाँच वोल्ट आ रहा है, टी पी पे हमारे पाँच वोल्ट आ रहा है, तो इसका मतलब हमारा इनपुट वोल्टेज जो है वो आईसी तक पाँच वोल्ट होगा। अब यहाँ पे दो कंडीशन बनेगी, या तो वोल्टेज आएगा या तो वोल्टेज नहीं आएगा। अगर वोल्टेज नहीं है, मतलब नहीं आएगा, तब तो फीमेल जैक अटैचमेंट प्रॉपर नहीं हुआ है, क्योंकि हमने स्ट्रिप में चेक किया था हमारा प्रॉपर था। तो हम क्या करेंगे, वहाँ पे स्ट्रिप को घस के माइक्रो शोल्डिंग कर देंगे वी बस पे डायरेक्ट, और प्रॉब्लम जो है वो हमारी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन अगर फ्लैक्चुएशन आ रहा है, जैसे पाँच वोल्ट हमने इनपुट दिया है चार्जर से हमारे, और लेट सपोज कि फोर वोल्ट में कन्वर्ट हो जा रहा है या थ्री वोल्ट में कन्वर्ट हो जा रहा है, तो it mean की प्रॉब्लम है, तब तो कोई ना कोई शॉर्टिंग होगी। जैसे अगर मैं यहाँ पे आपको पेंट में खोल के दिखाऊं, जैसे पेंट में हम समझते हैं, देखो जैसे कि मान लेते हैं ये नीचे का हमारा पिन हो गया, अब ये यहाँ तक तो हमारा ये नीचे का सेक्शन हो गया मान लो, ठीक है, और ये एक ऊपर का सेक्शन हो गया। अब इस दोनों को अटैच करने वाली जो बात है वो पाँच वोल्ट होगा, बाकी ग्राउंड होगा। खाली हम ये चार्जिंग के केस में देख रहे हैं, ठीक है, बाकी दूसरे केस में कंडीशन अलग होगी। तो ये एक ग्राउंड हो गया लेट सपोज, और ये जो है आपका ब्लैक वाला वो पाँच वोल्ट का हो गया, ठीक है। तो अगर ये पाँच वोल्ट है और जब यहाँ पे ये पाँच वोल्ट आगे जाके कहाँ जा रहा है, किसी आईसी के अंदर जाएगा, ठीक है, यहाँ से होता हुआ ये किसी आईसी के अंदर जाएगा, क्योंकि चार्जिंग आईसी के अंदर ही जाएगा। तो चार्जिंग आईसी के अंदर अगर ये जा रहा है तो इसके बीच में लगा हुआ बहुत सारा कंपोनेंट होगा यहाँ पे, है ना। तो अगर इन कंपोनेंट में कोई शॉर्टिंग होगी या ये आईसी ही ख़राब होगी तो इनडायरेक्टली क्या होगा कि जब मैं जैसे इसके अंदर लेट सपोज़ कि बहुत सारा कैपेसिटर लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे मैं कैपेसिटर लगा देता हूँ, एक दो तो डायोड लगा देता हूँ, आप ऐसे समझ लो, अज्यूम कर लो, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इस तरीके से अटैचमेंट कर देता हूँ और मान लेते हैं ये साइड का हमारा ग्राउंड है, ठीक है, ये साइड का हमारा ग्राउंड है। अब ग्राउंड होने के वजह से क्या होगा कि अगर ये वाला हमारा शॉर्ट हो गया, लेट सपोज़ कि मैं ये मानता हूँ कि ये वाला पिन मेरा जो है वो शॉर्ट हो गया, तो जब मेरा पाँच वोल्ट का इनपुट यहाँ पे अटैच होगा, यहाँ आगे जाएगा, लेकिन ये तो ग्राउंड के शॉर्ट शॉर्ट है तो इनडायरेक्टली ये गर्म होगा, गर्म होगा और अगर मेरे इनपुट एम्पेयर ज़्यादा हुआ तो ये जल भी सकता है, लेकिन अगर ये लीकेज हुआ तो ये थोड़ा सा वोल्टेज को ड्रॉप कर देगा, मतलब जैसे डायरेक्टली तो ये क्या होगा, इसका जब फ्लो अप बनेगा इसके साथ तो इनडायरेक्टली ये पूरी लाइन शॉर्ट हो जाएगी। अब इस लाइन में बहुत सारे कंपोनेंट इधर भी लगे होंगे तो वो सारे गर्म होंगे गाइस जो ग्राउंड के साथ में अटैचमेंट होंगे, ठीक है। और उसके बाद जो है ना, यहाँ पे आपका जो है शॉर्टिंग होगा इसमें, तो ये कब पता चलेगा, जब यहाँ पे अगर इनपुट एम्पेयर, जैसे ये टेस्ट पॉइंट था यहाँ पे एक, मान लो तो मैं यहाँ पे एक टेस्ट पॉइंट बना लेता हूँ, ठीक है। अगर यहाँ पे जो टेस्ट पॉइंट है उस टेस्ट पॉइंट पे हमने पाँच वोल्ट और पाँच एम्पेयर अगर दे दिया, ठीक है, जैसे यहाँ पे अगर पाँच वोल्ट और पाँच एम्पेयर मैंने दिया, और जब यहाँ पे कोई ये कैपेसिटर शॉर्टिंग है तो उसका एम्पेयर कंजप्शन क्या होगा, एक लिमिटेशन तक होगा। तो वो लिमिटेशन तक होने की वजह से क्या होगा, अगर एम्पेयर का फ्लो ज़्यादा हुआ, इनडायरेक्टली करंट का फ्लो ज़्यादा हुआ तो ये शॉर्ट हो जाएगा। तो उसी तरीके से हम शॉर्टिंग निकाल दें। तो यहाँ पे कंडीशन देखो, बहुत सारे कंपोनेंट होंगे अभी यहाँ पे। अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो यहाँ पे हम ऐसा अज्यूम कर रहे हैं एक, एक कंपोनेंट, लेकिन ऐसे लाइन में जब ये इनपुट होगा आईसी में तो आप देखो कितने सारे कंपोनेंट जो है वो लगे होंगे। जैसे मैं इसे फॉलो कर लेता हूँ तो देखो यहाँ पे कौन सी आईसी लगी हुई है, बी क्यू two five eight nine लगी हुई है इसके अंदर, ठीक है। अब B Q two five eight nine के अंदर आपका वन और ट्वेंटी फोर में इन होता है, तो ये वन और ट्वेंटी फोर यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो वन और ट्वेंटी फोर में जैसे आपका ये इन करेगा वोल्टेज, अगर ये पाँच वोल्ट होगा तब ये हो सकता है इस आईसी का प्रॉब्लम हो और कुछ प्रॉब्लम हो, वो हम ट्रेस करने वाली बात है। लेकिन अगर उस लाइन में ही कोई प्रॉब्लम है, वोल्टेज ड्रॉप आउट हो रहा है, तो वहीं पे हमें रिपेयर करने की ज़रूरत है, ठीक है।
अब उसके बाद क्या होगा कि जैसे जैसे जो है वो हम पार्ट टू वीडियो में देखेंगे। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा, समझाने का तरीका अच्छा लगा तो अब नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है वो पार्ट टू ज़रूर कमेंट करना। कमेंट में पार्ट टू लिखेंगे तो मैं इस आईसी का वर्किंग प्रिंसिपल, कौन सा वोल्टेज कब इन होगा कब आउट होगा, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आने वाली वीडियोस में दूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, एक कमेंट ज़रूर करके जाना ताकि मुझे पता चले कि हाँ आपको वीडियो अच्छी लगी है। और अगर आपको इन फ्यूचर भी ऐसी वीडियोस देखना है कि ये आईसी किस तरीके से काम करती है, कौन सा कब स्विचिंग होता है, तो उसके लिए पार्ट टू जो है वो लिखना। अगर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट हुआ, लाइक हुआ, तो मैं पार्ट टू जो है वो ज़रूर बनाऊंगा, ठीक है। Thank you so much.